बे दिवसना विरामवाद रविवारे चतिसगटना रायगट जिलामा कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी नी आगेवानी मा भारत जोडो न्याया यात्रा फरी शरू थे राहूल गांधी यहीना गांधी चोग खाते महात्मा गांधी जीनी प्रतिमारे पुश्पान जले अरपन करी हाथी और यात्रा जिलाना खारस्या विदान सबा मत विस्तार तरफ आगडवदी हाथी कॉंग्रेस ना नेताओ अने समर्थकों ने विशाड भीड चोग पर एक्ठी थे हाथी राहूल गांधी नी पाचड थाया हता अने त्यारे तेवो प्रदेश कॉंग्रेस ना प्रभारी सचिन पाइलोट राज्य पक्षना बड़ा दीपक बेज और विपक्षना ने ता चरण दास महंच साथे खुल्ली जिप पाहता यात्रा एक जन आउट रिये खास प्रोग्राम गुरुवारे ओडिशा थी रायगड मा प्रवेश थी और बैदिवस ना विराम पछी ते रविवारे बप्परे फरी शरू थे अहीं कॉंग्रेस ना कारे करताओ ये जणाव होतू के कॉंग्रेस ना नेताओ जणावे अनुसार गया वर्षे नविम्बर मा योजायली राज्य विदान सभानी चुन्ठणी मा भाजप ना हाथें कॉंग्रेस ने भारे हार नो सामनों करवो पड़ो अनि तेपची आ यात्रा पाटी मा कारकरूनों मनुवडवधार शे आ यात्रा गुरुआरे चतिसगड ओडिशा सरहत पर राइगर जिल्ला रेंग पाली चेक पोस्ट पर राज्यमा खास प्रवेशी हती आनि त्यारे राहूल गांधी त्या एक जाहर सभाने संभोधित करिए तेरे भाजब पर प्रहार करता राहूल गांधी आरोप लगाद होतो कि शासक पक्षना बै मुद्दानों कारण का खास जी अन्याई छे तैने प्रोच साहन आपान नफरत अने हिंसा पहलावानों छे तेमने वड़ा प्रधान नरिंद्र मोधी परपण निशान सान्यों होतो तेवो जन्म थी OBC न थी कारण के तेमनी इग्नाती घांची छे अने 2000 मां गुजरात तातकालिन भाजब सरकारद्वारा अन्य पच्छात वर्गुन यादी मां सामिल करवा मां वी थे यात्रा चओद फेबरुआर ये जारखंड मां प्रविश्ता पहला राइगड शक्ति कॉर्बा सूरजपूर सुर्गुजा अने मच बलरामपूर जुल्ला माती पसार थे ने 36 गड़ मां 536 किलोमीटर नों अंतर काप्ष है आजकल एक नई चीज चली है कि कॉंट्रैक्टर होता है न वो कॉंट ठेकेदार वो कॉंट्रैक्ट लेबर में लोगों को नोकरी देता है मतलब उसको दो मिनट में अगर अगर उसने थोड़ा सा काम ठीक नहीं किया या बिमार हो गया तुरांत एक सेकंड में निकाल देंगे अब आब एक काम करो जो कॉंट्रैक्ट लेबर में मजदूरी करने हैं उनकी लिस्ट निकालो और उसमें देखो पिछड़े दलेत आदिवासी कितने मालूम है कितने सो परसेंट भाईयों में नो आप लोगों का काम पिछड़ों का दलेतों का आदिवासीयों का काम सो परसेंट कॉंट्रैक्ट लेबर में है मगर देश को चलाने में देश के स्वास के सिस्टम में देश के शिक्षा के सिस्टम में कोर्ट्स में सरकारी विवस्ता में आपका कोई नहीं है भाईयों मतलब मतलब जो पहले हुआ करता था अजादी से पहले कि जो हमारे पिछड़े लोग थे धलिक आदिवासी थे वो सिर्फ मजदूरी का काम करते थे उधर ही नरेंद्रमोदी ले जा रहा है देश को और भहिया जो मैंने आप से आज बोला यह आपने कभी मीडिया में देखा है अच्छा तो मुझे बताओ मैंने चेक किया है हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मीडिया कंपणी में टीवी और अखबार की कंपणी में कितने आदिवासी कितने दलित लित कितने पिछले लोbane जी यह मेरा प्रेस कॉंफरेंस करते हैं एक आपको ना पिछड़ा मिलेगा ना धलित मिलेगा ना अधिवासी मिलेगा इसलिए आपकी बात तीवी पे अगबारों में मीडिया में नहीं आती इसलिए हमने भारत जोड़ो न्याय यात्र की मैं आपको कह रहा हूँ कुछ भी हो जाए हिंदुस्तान में समाजिक न्याय का सबसे करांतिकारी कदम जैसे यहाँ पे पहले आजादी मिली करांतिकारी कदम उसके बाद हरी करांति हुई करांतिकारी कदम उसके बाद सफेद करांति हुई करांतिकारी कदम उसके बाद बैंक नैशनलाइजेशन प्राइप्रिवी पर्स हटाए गए करांतिकारी कदम उसके बाद लिबरलाइज क्रांतिकारी कदम वैसे ही जाती जन्गर्णा क्रांतिकारी कदम है इसके बाद हिंदुस्तान की राजनेती हमेशा के लिए बदल जाएगी क्योंकि पिछनों को पता लग जाएगा कि हमारी हिस्सेदारी कितनी है दलितों को पता लग जाएगा हमारी हिस्सेदारी कितनी है है और यह जो अन्याय हो रहा है उस दिन के बाद पूरे देश को पता लग जागा बहिया यहाँ पे दो परसेंट को सारा का सारा धन मिल रहा है मैं यहाँ पर अपना खून पसीना दे रहा हूं मैं चोटी कि सच्चाई सब के सामने बिल्कुल सामने क्लियर हो जाएगी अब मोदी जी इसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं बीजेपी के लोग आरे सेस के लोग इसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि नरेंद्र मोदी जी जब पैदा हुए थे तो उनकी जो जात थी वो भी सी थी वो OBC पैदा ही नहीं हुए वो OBC कब बने जब गुजरात में BJP सरकार ने उनकी जाती को OBC वर्ग में शामिल किया मोदी जी की जाती क्या है गांची गांची मोट गांची गुजरात में ये OBC जात नहीं थी इसको 2000 में BJP की सरकार ने OBC बनाया इसका मतलब हिंदुस्तान के प्रदान मंत्री जाती जन्गन्ना इसले नहीं कर रहे हैं क्यूंकि OBC है ही नहीं वो है ही नहीं वो वो एक्चली कहते हैं OBC उनको बैठाया गया है बाईय और बेनो उनको बैठाया गया है वो OBC नहीं है और वो OBC का पिछडों का गरीबों का काम कभी नहीं कर सकते ये सचा ही है और मैं आपको कह रहा हूँ मैंने मन बना लिया है हिंदुस्तान में समाजिक न्याय का सबसे बड़ा अगला कदम जाती जनगरना और मैं इसको करके दिखाऊंगा मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ कि वाला नहीं हुए स।